नमस्कार, HamariRai में आपका स्वागत है। Maharashtra के Bhhema-Koregaun में 200 साल पुरानी जंग पर जीत का जश्न जातीय हिंसा में तब्दील हो गया है। 1 जनवरी 1818 को पेशवा बाजीराव द्वितीय और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच युद्ध हुआ, जिसमें कंपनी की 800 दलितों की फौज ने पेशवा के 28,000 सैनिकों को हरा दिया था। ऐसे देखा जाए तो ये अंग्रेजों की पेशवा पर जीत थी, लेकिन ब्राह्मण पेशवाओं के खिलाफ दलित महारों ने युद्ध जीता था और तब से लेकर अब तक हर साल इस जीत को दलित बड़ी उपलब्धि की तरह मनाते हैं। इस बार महारों की जीत की 200वीं वर्षगांठ थी तो हजारों की जगह लाखों की भीड़ जुटी। सनसबाड़ी गांव में अंग्रेजों द्वारा बनाए गए जयस्तंभ के चारों ओर भारी संख्या में दलित जुटे थे, लेकिन तभी कथित तौर पर कुछ दक्षिणपंथी अराजक तत्वों की ओर से पत्थरबाजी होने लगी और देखते ही देखते हिंसा बढ़ने लगी। आज इस हिंसा की चपेट में Maharashtra का बड़ा हिस्सा आ गया है। एक व्यक्ति की मौत के अलावा सार्वजनिक और निजी संपत्ति का नुकसान हुआ है। फडणवीस सरकार ने फिलहाल न्यायिक जांच के आदेश दिए हैं। उधर गुजरात के नवनिर्वाचित निर्दलीय विधायक जिग्नेश मेवाणी और छात्र नेता उमर खालिद के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई है कि इनके भड़काऊ भाषणों के चलते हिंसा भड़की। दरअसल जिन पेशवाओं पर जीत का उत्सव मनाया जा रहा था, उनकी छवि बाजीराव मस्तानी जैसी फिल्मों में जैसी दिखाई गई है, असल में वैसी नहीं है। इतिहास बताता है कि छत्रपति शिवाजी की विरासत को आगे बढ़ाने वाले पेशवा जाति व्यवस्था में, जाति व्यवस्था के मामले में उनके आदर्शों पर नहीं चल पाए थे। अपने ब्राह्मण होने पर उन्हें न केवल गर्व था, बल्कि इसके लिए वे दलितों को प्रताड़ित करने में बिल्कुल पीछे नहीं रहते थे। उन्होंने पेशवाई कानून लागू किया था, जिसके मुताबिक अपवित्र जाति के लोगों को गले में हांडी और पीछे झाड़ू बांधकर चलना होता था, ताकि उनके थूक और पैरों के निशान से सड़क अपवित्र न हो जाए। कुछ लोक कथाएं ये भी बताती हैं कि दिन के समय दलितों को कई इलाकों से रेंग कर निकलना होता था या किसी ब्राह्मण के सड़क से गुजरते समय जमीन पर लेट जाना होता था, ताकि उनकी छाया किसी पवित्र व्यक्ति पर न पड़े। पेशवाओं ने अपने से पराजित राज्यों के साथ भी बहुत बुरा सलूक किया था और महिलाओं का भी वह सम्मान नहीं हुआ जो शिवाजी के वक्त होता था। ये तमाम वजहें अंग्रेजों के सामने उनका पतन का कारण बनी। महारों में अपने पूर्वजों के साथ हुए व्यवहार के प्रति नाराजगी भरी हुई थी, जो इस तरह के आयोजनों में थोड़ी बहुत बाहर आ जाती हैं। रहा सवाल इस बार भड़की हिंसा का, तो इसकी पहली जिम्मेदारी Maharashtra की सरकार की बनती है, क्योंकि उसकी आंतरिक सूचना व्यवस्था विफल हो गई या जानबूझकर स्थिति को बिगाड़, बिगड़ जाने दिया गया। Maharashtra में जातीय तनाव पहली बार नहीं हुआ है, फिर क्यों फडणवीस सरकार ने उचित सावधानी नहीं बरती?
इस कार्यक्रम में जिग्नेश मेवानी, उमर खालिद के अलावा बाबा साहब अंबेडकर के पोते प्रकाश अंबेडकर और रोहित वेमुला की मां भी शामिल हुई थीं। भाजपा और दक्षिणपंथी ताकतें इनसे असहज महसूस कर रही होंगी, क्योंकि ये बार-बार उन्हें चुनौती देने के लिए खड़े हो जाते हैं। कोरेगांव में उमर खालिद ने न केवल 200 साल पुरानी लड़ाई के शहीदों को याद किया, बल्कि रोहित वेमुला, अखलाक और गौरी लंकेश की शहादत को भी याद दिलाया। उन्होंने अन्याय के खिलाफ बिना डरे आंदोलन का आह्वान किया। अगर लोकतांत्रिक देश में आंदोलन की बात करना देश के टुकड़े करने के समान है, तो क्या अब बाबा साहब अंबेडकर को भी इसका आरोपी माना जाएगा? जिग्नेश मेवाणी ने इस आयोजन में आए लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की। इन दोनों की बातों से कुछ लोगों को आपत्ति हो सकती है, लेकिन इस हिंसा के लिए उन्हें सीधा जिम्मेदार ठहराना गलत है। राहुल गांधी और मायावती दोनों ने इस घटना के लिए भाजपा और आरएसएस को जिम्मेदार ठहराया है। इस वक्त Maharashtra और केंद्र दोनों जगह भाजपा की सरकार है, इसलिए उन पर पलटवार करने या जिग्नेश या उमर को जिम्मेदार बताने की बजाय उसे देश को संतोषजनक जवाब देना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।